Hello learners, welcome to this video. इस वीडियो में मैं आपको किसी थ्री क्रॉस थ्री matrix का adjoint और Inverse फाइंड करने की easy calculator trick using Casio F X nine nine one M S बताने जा रही हूँ। यहाँ पर हमने एक थ्री क्रॉस थ्री matrix लिया है जिसका हमें adjoint और Inverse फाइंड करना है। हम जानते हैं कि A inverse adjoint of A upon determinant of A से शो किया जाता है, जहाँ पर determinant of A is not equal to zero होता है, यानी ये नॉन सिंगुलर होता है। अब हमें matrix A को calculator में फीड करना है। इसके लिए हम calculator ऑन करेंगे, मोड में जाएंगे, थ्री टाइम्स मोड प्रेस करके टू प्रेस करेंगे, इससे हम matrix मोड में चले जाएंगे और यहाँ एम ए टी लिखा हुआ हमें दिखेगा। अब हम शिफ्ट के साथ फोर प्रेस करेंगे क्योंकि यहाँ पर भी एम ए टी लिखा हुआ है। सबसे पहले हमें डायमेंशन सेट करनी है, इसके लिए हम वन प्रेस करेंगे। matrix हमें ए चूज़ करना है, इसलिए हम फिर से वन प्रेस करेंगे। matrix का ऑर्डर पूछा जा रहा है, जिसके लिए हम three equal to three equal to press करेंगे, जिससे हमें M cross N E three cross three order का matrix मिलेगा। अब यहाँ पर हमसे एलिमेंट वाइज वैल्यूज़ पूछी जा रही हैं। यहाँ लिखा है A one one, A one one यानी फर्स्ट पोजीशन, फर्स्ट रो और फर्स्ट कॉलम का एलिमेंट जो कि यहाँ टू है। देन इक्वल टू प्रेस करेंगे, रो वाइज एंट्रीज हैं टू देन थ्री। अब हमसे सेकेंड रो का फर्स्ट एलिमेंट यानी कि one equal to minus two equal to three equal to. अब लास्ट रो है zero one and minus one, तो इसके लिए zero equal to one equal to minus one equal to. अब हम चाहें तो एरो बटन के थ्रू यहाँ पर एंट्रीज चेक कर सकते हैं। टू टू थ्री, ये first row, one minus two three second row, zero one minus one third row. और इसे हम एडिट भी कर सकते हैं यूजिंग एडिट ऑप्शन। अब हमें adjoint फाइंड करना है, जिसे हम इसी इक्वेशन के थ्रू फाइंड कर सकते हैं। A inverse into determinant of A ऐसा लिख सकते हैं, is equal to adjoint of A. अब हम ए को फीड कर चुके हैं, इसके लिए हम matrix मोड में जाएंगे, शिफ्ट और फोर प्रेस करके और थ्री प्रेस करेंगे, जिससे हमें मैट्राइसेस दिखेंगे। अब हमने ए के प्लेस पर matrix फीड कर लिया है, तो हम वन के थ्रू अपना matrix A कॉल कर सकते हैं। इसका हमें Inverse चाहिए। matrix का Inverse बहुत आसानी से हम एक्स Inverse बटन को प्रेस करके फाइंड कर सकते हैं। अब हमें इक्वल टू प्रेस करना है, तो यहाँ पर रिजल्ट हमें डेसिमल पॉइंट्स में मिल गया है।
इसके लिए हम शिफ्ट के साथ ए बी ऑब्लिक सी वाला बटन प्रेस करेंगे, इससे हमें रैशनल में रिजल्ट मिल जाएगा जो कि माइनस वन बाई थ्री को शो कर रहा है। ये ए Inverse की फर्स्ट वैल्यू है। देन एरो बटन प्रेस किया, अगेन शिफ्ट के साथ ए बी सी वाला बटन प्रेस किया तो हमें सेकेंड वैल्यू फाइव बाई थ्री मिल गई। नेक्स्ट वैल्यू इज फोर, अगली वैल्यू वन बाई थ्री है, next value minus two by three, उसकी next value minus one, again next value one by three, next value minus two by three and last value minus two. तो इस तरह से हमें वैल्यूज़ मिल गई हैं जो कि ए Inverse को शो कर रही हैं। अब हम चाहें तो इसमें से वन बाई थ्री कॉमन ले सकते हैं और आंसर को इस वे में लिख सकते हैं, बट हमें adjoint फाइंड करना है और हम ए Inverse फाइंड कर चुके हैं। ये आंसर आंसर matrix में सेव्ड है। अब हम एसी बटन को प्रेस करेंगे, अगेन शिफ्ट के साथ फोर प्रेस करेंगे और यहाँ पर एरो बटन दिख रहा है, एरो प्रेस करेंगे। इसमें हमें डिटर्मिनेंट दिख रहा है, डिटर्मिनेंट के नीचे वन है इसलिए हम वन प्रेस करेंगे और matrix A हमने ऑलरेडी फीड कर रखा है तो अब हम उसे शिफ्ट फोर देन थ्री प्रेस करके ए matrix को कॉल कर लेंगे, यानी कि determinant of matrix A into shift के साथ फोर प्रेस करेंगे, थ्री से matrix में आएंगे, फोर में हमारा आंसर सेव्ड है जो कि ए Inverse है और इज इक्वल टू प्रेस करेंगे। अब हमें रिजल्ट दिख रहा है जो कि adjoint of A को शो कर रहा है। इसमें adjoint की फर्स्ट एंट्री माइनस वन है, second is five, third one is twelve, fourth is one, fifth is minus two, sixth is minus three, then one, minus two, minus six. तो ये हमें मिल गया है और हम जानते हैं कि adjoint of A transposed matrix of cofactors of A होता है, यानी ये C one one, C one two, C one three इनकी वैल्यूज़ को शो कर रहा है। तो अगर आपसे cofactors पूछे जाते हैं तो आप cofactors भी फाइंड कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.